ये एक एल जी का all in one home theatre का पावर सप्लाई है। एक टेक्नीशियन ने मेरे पास repairing के लिए आया हुआ है, क्योंकि उन्होंने दो चार बार इसको रिपेयर करके देखा, उसके बाद इसके अंदर जो मॉसफेट लगा होता है वो बार बार उड़ जा रहा है, यानी कि बहुत जोर से फट जा रहा है, यानी ब्लास्ट हो जा रहा है, जिसके कारण ये हमारे पास आया है रिपेयर के लिए। पहले देख लीजिए कि ये किस होम थिएटर के अंदर लगा हुआ था। ये देख सकते हो, ये जो मॉडल है ना एल जी कंपनी का original all in one home theatre है, इसके अंदर इस पावर सप्लाई को लगा हुआ था। अगर सेम नंबर का या सेम आपके पास होम थिएटर रिपेयर करने के लिए आए या इस टाइप का कोई भी होम थिएटर आए तो उसको कैसे एस एम पी एस को रिपेयर किया जाता है, क्योंकि उन्होंने दो चार बार तो देख लिया है ट्राई करके रिपेयर करके, उसके पास नहीं हुआ। इसके आउटपुट से आपको बाईस वोल्ट और इक्कीस वोल्ट दो अलग अलग आउटपुट मिलेंगे, तो हमें इसी सीक्वेंस के हिसाब से इसको मॉडिफाई करके ठीक करना पड़ेगा, क्योंकि इसके अंदर जो पहले से कंपोनेंट्स लगा हुआ था वो सारे कंपोनेंट्स को चेक करके पहले ही देख लिया है पहला टेक्नीशियन ने, लेकिन हम इसको अलग तरीके से मॉडिफाई करेंगे जो कि आपको हमारे इसी चैनल पर ही मिलेंगे। किसी दूसरे चैनल पर आपको हमारे जैसा मॉडिफाई करने वाला एस टी आर यूज करके आपको नहीं मिलेगा। वो कैसे हम एस टी आर को मॉडिफाई करके लगाएंगे और वो भी ओरिजिनल से भी ज्यादा अच्छे से परफॉर्मेंस हमें इसके अंदर से देखने को मिलेगा। पहले तो जो फटा हुआ मॉसफेट लगा हुआ है उस मॉसफेट को मैं बाहर निकाल लेता हूँ। यहाँ पे जो पावर मॉसफेट इस्तेमाल किया जाता है ना पावर सप्लाई के अंदर, सबसे ज्यादा वही खराब होती है और उसके साथ साथ और भी दो चार कंपोनेंट्स आसपास का खराब हो जाती है। तो अब हमें ये देखना है कि इसके साथ साथ और कौन सा कंपोनेंट्स खराब हुआ है इस पावर सप्लाई के अंदर, तब हम इसको आगे की प्रोसेस फॉलो करेंगे मॉडिफाई करने के लिए। देखिए जैसे ही हम इस मॉसफेट को बाहर निकाला हूँ, देखिए इसका चित्रे उड़ चुका है, मतलब ये पूरा का पूरा ब्लास्ट हो चुका है और इसका कंडीशन हालत बहुत ही खराब हो चुका है। इसका कंडीशन मैं आपको नजदीक से दिखाता हूँ ताकि आप लोगों को देख सके और आपको फील हो सके कि इस कंपोनेंट्स के साथ क्या गुजरा है, कितना वोल्टेज हो जाने के बाद ऐसा सिचुएशन आती है जो कि कंपोनेंट्स के अंदर सारे चीज एकदम ब्लास्ट हो जाती है। अब इसके जगह पे मैं लगाने वाला हूँ फाइव एल ओ तीन सौ अस्सी आर, जो कि एक एस टी आर है। आप इसको यूनिवर्सल एस टी आर भी बोल सकते हो। मैं ज्यादातर किसी भी S M P S power supply को मॉडिफाई करने के लिए इसी वाली एस टी आर को मैं इस्तेमाल करता हूँ, वो भी हीट सिंक के साथ। अगर आप हीट सिंक नहीं लगाओगे तो भी चलेगा, लेकिन उसका लाइफ थोड़ा सा कम होगा। और इसको ओरिजिनल से भी अच्छे तरीके से कैसे आपको परफॉर्मेंस लेना है ये भी मैं आपको दिखाता हूँ। तो इसके अंदर एक लेग को मैंने उठा के रख दिया हुआ, बाकी जो तीन लेग्स रह गया है, एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, उस तीन लेग्स को मैं पहले से जो मॉसफेट लगा हुआ था उसके एक नंबर, दो नंबर, तीन के साथ जोड़ दिया हूँ। इसका मतलब पहले जो होल किया हुआ रहता उसी होल के अंदर मैं एक दो तीन नंबर पिन को डाल दिया हूँ। अब उसके बाद मैंने इसको सोल्डर कर दिया हूँ बहुत ही अच्छे से। अब बारी आती है कि इसके अंदर आसपास के जो कंपोनेंट्स था, जो रजिस्टर हो या डायोड हो, हमें उसको हटाना पड़ेगा। तो आपको ऐसे में तो कैमरे से देखने को नहीं मिलेगा, इसके लिए मैं यहाँ पे इस्तेमाल करने वाला हूँ मेरा माइक्रोस्कोप। अभी ये दो तीन में छोटे छोटे जो रेजिस्टेंस था मैंने उठा लिया हूँ। उसके बाद मैंने आप लोगों को क्या बताया कि जब भी इस टाइप का मॉसफेट खराब होती है उसके साथ साथ हमारा P W M I C भी खराब हो जाती है। तो अब हमें इस P W M I C को भी निकाल के फेंकना पड़ेगा, क्योंकि हमने जो एस टी आर को लगाया हूँ इस पी डब्ल्यू एम का काम भी वही एस टी आर करेगा, इसलिए हमारा कोई भी जरूरत नहीं है इस वाली आई सी का, इसीलिए हमने इस वाले आई सी को भी हटा दिया हूँ। अब हमें क्या करना है देखिए, अब हमें करना है कि जो हमारा एक नंबर और तीन नंबर पिन है ना, ये आपस में किसी भी सर्किट के साथ जुड़ा हुआ नहीं रह सकता है, इसलिए मैंने यहाँ पे एक छोटा सा कट लगा दूंगा ताकि तीन नंबर पिन के साथ कोई दूसरा कंपोनेंट्स के साथ अटैचमेंट ना रहे। इसलिए देखिए मैंने बहुत ही बारीकी से ट्रैक को कट कर दिया हूँ और ट्रैक को कट करने के बाद मल्टीमीटर से मैंने चेक कर लिया हूँ कि आपस में कनेक्शन रह गया है या नहीं। अगर रह जाती है तो फिर हमें कट करके उसको अलग करना पड़ता है। देखिए हमें कोई भी शॉर्ट सर्किट देखने को नहीं मिल रहा है, यानी कि तीन नंबर पिन के साथ और बाकी जो कंपोनेंट्स है उसके साथ कनेक्शन डिटैच हो चुकी है। अब बारी आते हैं एक रेजिस्टेंस और एक डायोड। हम पॉजिटिव पावर सप्लाई से लेकर एक पंद्रह वोल्ट स्टार्टिंग पावर सप्लाई है उसके साथ लगा देंगे। हमने यहाँ पे जो रजिस्टर इस्तेमाल करा हूँ ये वन वाट का है और दो सौ बीस के रेजिस्टेंस है। ये आपको हमारे वेबसाइट पे मिल जाएंगे। और यहाँ पे जो डायोड मैंने इस्तेमाल करा हूँ उस डायोड का नंबर है one N four zero zero seven, जो कि कॉमन डायोड होता है, आपको सारे जगह पे अवेलेबल मिल जाएंगे। और रेजिस्टेंस है वन वाट दो सौ बीस के। वो मैंने हमने क्या करा कि डायोड का जो एनोड साइड है वो हमने कैपेसिटर के पॉजिटिव में साथ जुड़ा हूँ और कैथोड के साथ रेजिस्टेंस जुड़ा हूँ, और रेजिस्टेंस का और एक सिरा हमने जो स्टार्टिंग पावर सप्लाई होता है उस कैपेसिटर के पॉजिटिव के साथ जोड़ दिया हूँ। अब हम क्या करेंगे, ऑप्टोकपलर के तीन और चार नंबर पिन के साथ बाईपास के लिए हमने कपलिंग कैपेसिटर लगाएंगे। यहाँ पे देखिए कपलिंग कैपेसिटर बोला जाता है। यहाँ पे हमने वन जीरो फोर नंबर का यहाँ पे कपलिंग कैपेसिटर मैंने इस्तेमाल करा हूँ ऑप्टोकपलर के तीन और चार नंबर पिन के साथ। अब हमें अगला कनेक्शन करना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए ये रहा हमारा ऑप्टोकपलर। इस ऑप्टोकपलर के तीन और चार नंबर पिन के साथ वन जीरो फोर नंबर का एक पी एफ मैंने लगा दिया हूँ बाईपास के लिए। इसको आप एज ए कपलिंग कैपेसिटर भी बोल सकते हो। अब हमें दो कनेक्शन और भी करना है।
पहला कनेक्शन हम एक नंबर पिन को ग्राउंड के साथ कनेक्शन करेंगे। एक नंबर की पिन का मतलब होता है हमने ये जो फाइव एल ओ तीन सौ अस्सी आर का हमने एस टी आर को इस्तेमाल करा हूँ इसके अंदर, उसका एक नंबर पिन हमें ग्राउंड के साथ कनेक्शन करना पड़ेगा। तो अगर पहले से आप कर लोगे तो वो अच्छे नहीं लगेगा, इसलिए मैं थोड़ा सा जंपर देके यहाँ पे लगा दिया हूँ। अब तीसरा कनेक्शन क्या करना पड़ेगा कि हमारा एस टी आर का तीन नंबर पिन के साथ जो हमने पंद्रह वोल्ट के लिए जो स्टार्टिंग पावर सप्लाई बनाया हूँ एक रेजिस्टेंस और एक डायोड की मदद से, वहां पे हमें जोड़ना पड़ेगा। और मैंने इसका सर्किट डायग्राम अपने वेबसाइट पर डाल के रखा हूँ कि एक फाइव एल ओ तीन सौ अस्सी आर को किसी भी S M P S power supply के अंदर कैसे इंस्टॉल किया जाता है। आपको सर्किट डायग्राम और ब्लॉक डायग्राम दोनों मिल जाएंगे, हमारे का लिंक मिल जाएंगे। उसके साथ ही साथ हमने वहां पे एक्सप्लेन करके रखा हूँ कि कैसे एक फाइव एल ओ तीन सौ अस्सी आर को किसी भी S M P S power supply के अंदर इंस्टॉल करके उसको सक्सेसफुली रिपेयर किया जाता है और उसके लिए जो भी कंपोनेंट्स की जरूरत होगी वो सारे के सारे खरीदने का लिंक भी वहां पर दिया हुआ है। तो अगर आप एक नया टेक्नीशियन हो या पुराना टेक्नीशियन, आप दोनों ही जाके उसको चेक कर सकते हो। और ये बहुत ही काम का मेथड मैं आपको बताने जा रहा हूँ। इस तरह का मेथड आपको किसी दूसरे चैनल पर देखने को नहीं मिलेंगे। तो आप देखिए हमारा तीन कनेक्शन तो कंप्लीट हो चुका है। अब अगला कनेक्शन और सबसे लास्ट वाला कनेक्शन, हमने एक पिन को उठा के रख दिया था जब हम लोग इस एस टी आर को इस बोर्ड के साथ कनेक्शन करा था, तो अब हमें उसका कनेक्शन करना पड़ेगा। और ये कनेक्शन कैसे और कहां से करना है मैं आपको दिखा देता हूं, क्योंकि दोस्तों पहले से जो हमारा मॉसफेट लगा हुआ था उसका तीन ही लेग्स था, इसलिए हमने तीन को अंदर डाल दिया हूं और एक को उठा के रख दिया हूं। ये हम क्या करेंगे, फीडबैक के लिए इस्तेमाल करेंगे। इस एस टी आर का इस चार नंबर जो पिन है ना, इसको इस्तेमाल की जाती है फीडबैक के लिए। और आप लोगों को तो पता ही होगा कि फीडबैक के लिए हमारा क्या इस्तेमाल की जाती है किसी भी एस एम पी एस या पावर सप्लाई के अंदर, वो है हमारा ऑप्टो कपलर और T L four three one हमारा प्रोग्रामेबल डायोड, जिसको रेजिस्टेंस के मदद से रेजिस्टेंस के माध्यम से प्रोग्राम किया जाता है। तो हम सिंपली क्या करेंगे कि हम एक टाका लेंगे, यानी कि टाका का मतलब होता है वायर, बहुत सारे लोगों को पता नहीं होता है। एक वायर लेंगे पतला सा और उस एक वायर को हम लोग इस चार नंबर पिन के साथ जोड़ेंगे और उसके बाद हम ऑप्टो कपलर के जो हमारा चार नंबर पिन है उसके साथ जोड़ देंगे। ऑप्टो कपलर का चार नंबर पिन का मतलब होता है ऑप्टो कपलर के अंदर जहाँ पे डॉट दिया हुआ रहता है उसका ऑपोजिट साइड का पिन होता है हमारा चार नंबर पिन। तो यहाँ पे देखिए हमने कनेक्शन कर दिया हूँ हमारा एस टी आर के साथ और ऑप्टो कपलर के साथ, यानी कि फीडबैक कनेक्शन भी हमारा कंप्लीट हो चुका है। और अब हमारा ये S M P S power supply बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही हो चुका है। अब बारी आते है इसको टेस्ट करके देखना। तो इसका हॉट टेस्टिंग से पहले मैं एक बार इसका कूल टेस्टिंग कर लेना चाहूंगा। कूल टेस्टिंग का मतलब है कि हमने इसके अंदर जितने भी सोल्डरिंग करा हूँ, जितने भी हमने वायर्स को जोड़ा हूँ, वो सारे के सारे आपस में तो जुड़ा हुआ नहीं है। आपस का मतलब होता है कि इसको कहीं पे दूसरे कंपोनेंट्स के साथ जो कनेक्शन नहीं हो चुका है, जिसके कारण हमारा शॉर्ट हो गया है।
इसको बोला जाता है कूल टेस्टिंग। इसके अंदर पावर देने से पहले हम इसको शॉर्टिंग चेक करेंगे। सबसे पहले तो हमने यहाँ पे जो एस टी आर को इस्तेमाल करा हूँ इसका पिन के साथ सारे को चेक करेंगे ये ऑन बाय ऑन। और ये दोस्तों सारे टेक्नीशियन को करना चाहिए इसको हॉट टेस्टिंग करने से पहले, फाइनल टेस्टिंग करने से पहले, ताकि हमारा सर्किट दोबारा खराब हो जाने से बच जाए और आपका सक्सेस रेट भी ज्यादा रहेगा। मैं तो ऐसा ही करता हूँ और आप भी अगर आप अच्छा टेक्नीशियन बनना चाहते हो तो ऐसा करना ही चाहिए। नया टेक्नीशियन के लिए मैंने खास करके बता रहा हूँ। तो अब चलिए दोस्तों, अब मैं इसके अंदर लाइन देता हूँ और लाइन देने के बाद जो आपको इसका आउटपुट वोल्टेज चेक करके दिखा देता हूँ। और दोस्तों मैंने इसके अंदर फ्यूज को भी मैंने चेंज करा था, आपको दिखाना भूल गया था, तो मैंने इसके अंदर फ्यूज भी चेंज कर दिया था। और चेंज करने के बाद मैं आपको इसके अंदर पावर दे दिया हूँ और पावर देने के बाद हम मल्टीमीटर को डी सी पर सेट कर लिया हूँ और अब इसका आउटपुट वोल्टेज आपको चेक करके दिखाता हूँ, क्योंकि दोस्तों अगर चेक करके नहीं दिखाएंगे तो आपको पता नहीं चलेगा। यहाँ पे देखिए हमने सबसे पहले बाईस वोल्ट आपको आउटपुट दिखा रहा है, अब इक्कीस वोल्ट, तो ये दोनों वोल्टेज प्रॉपर हमें आउटपुट में देखने को मिल रहा है। अगर हम लोग यहाँ पे पाँच चौबीस मॉड्यूल को इस्तेमाल करते तो आउटपुट से हमें सिर्फ एक ही वोल्टेज आउटपुट देखने को मिलता, लेकिन हमने यहाँ पे एस टी आर को इस्तेमाल करा हूँ तो ये दोनों आउटपुट मिलने लग गया है। तो मैंने बताया था कि इस पावर सप्लाई को जिस होम थिएटर के साथ अंदर से खोल के लेके आए थे जो टेक्नीशियन, उनको मैंने बताया कि इस पावर सप्लाई को लगाने के बाद एक दो तीन या दस पंद्रह सेकंड का वीडियोस बना के हमें भेज दीजिएगा, ताकि हमारा जो फॉलोअर्स है उन लोगों को मैं दिखाना दिखा पाऊँ। इसीलिए मैं इसको म्यूट कर दूंगा, बाकी जो आपको सारे चीज देखने को मिल जाएंगे इंडिकेशन वगैरह। तो चलिए देख लीजिए अभी चल रहा है कि नहीं। यहाँ पे दोस्तों अगर हम ज़्यादा सॉन्ग को चलाए तो स्ट्राइक आ सकते हैं, तो इसीलिए हमने थोड़ा सा सुनाया हूँ। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और इसी प्रकार के वीडियोस आगे आने वाले दिनों में देखना चाहते हो तो चैनल को जल्दी सब्सक्राइब कर।